Hello everyone, very very good evening. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, तेरह अप्रैल की स्पेशल क्लास में आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे यूपी B.Ed Entrance 2020 का पेपर। जितने भी क्वेश्चन 2020 में पूछे गए थे सारे के सारे क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो पूरी क्लास ध्यान से देखना, जितने भी क्वेश्चन आपके करेक्ट हों कमेंट बॉक्स में अपना रियल स्कोर जरूर बताना। और भी ईयर्स के अगर आपको जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखने हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, प्ले लिस्ट में आपको सारे ईयर के जो है क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। तो अगर आपको बेहतरीन अंकों के साथ बीएड में एडमिशन लेना है तो अभी कभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया कि भारत में सर्व शिक्षा अभियान कब चालू किया गया था? बताएंगे भाई सब लोग, भारत में सर्व शिक्षा अभियान कब चालू किया गया था? सभी को गुड इवनिंग भाई, सभी को गुड इवनिंग। और बहुत सारे बच्चों का डाउट रहता है कि सर फॉर्म अभी स्टार्ट है या नहीं स्टार्ट है, तो हाँ बिल्कुल आप तीस अप्रैल तक फॉर्म फिल कर सकते हो विदाउट लेट फीस के साथ, एंड एक से सात मई तक भी आप फॉर्म फिल कर सकते हो लेट फीस के साथ। और इसका जो एग्ज़ाम होगा नौ जून को होने वाला है, एंड इसका जो रिज़ल्ट आएगा तीस जून को आएगा। आज मॉर्निंग वाली वीडियो अगर आप लोग नहीं देखें तो जाके देख लेना, सब डाउट क्लियर हो जाएगा आपका। तो भारत में सर्व शिक्षा अभियान कब चालू किया गया बताएंगे सब लोग, फटाफट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, इस स्पीड में थोड़ा चलेंगे हम लोग। तो भारत में सर्व शिक्षा अभियान जो चालू किया गया है सन दो हज़ार और दो हज़ार एक में, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए चलिए यहाँ पे कमांड कंट्रोल जो है वी है, तो इसका प्रयोग किसके लिए होता है? पोस्ट, हटाना, पेस्ट या अलग करना। सभी लोग दूसरा का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो कंट्रोल we का प्रयोग होता है पेस्ट करने के लिए होता है, ठीक है ना। चलिए, जैसे कंट्रोल सी कॉपी करना हो गया, कंट्रोल पी आपका पेंटर करना हो गया। अगला प्रश्न, राष्ट्रपति को राष्ट्रपति पद की शपथ कौन दिलाता है? तीसरा का जवाब दीजिए, राष्ट्रपति को राष्ट्रपति पद की शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति को राष्ट्रपति पद की जो शपथ दिलाते हैं भाई कौन दिलाते हैं? भारत के मुख्य न्यायाधीश। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, मौलिक अधिकार प्रतिस्थापित है किस भाग में और किस अनुच्छेद में आपको बताना है। मौलिक अधिकार प्रतिस्थापित है किस भाग में? तो भाग तीन में है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस में है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, भारत के पहले सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है? बताइए भारत के पहले सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है? बहुत अच्छे, वीडियो को लाइक कर दो सब लोग, फटाफट शेयर कर दो भी। चलिए, तो भारत के पहले सुपर कंप्यूटर का नाम है परम एट थाउजेंड, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लाइनेक्स एक क्या है? लाइनेक्स सिक्स का जवाब दीजिए सब लोग, सिक्स का। लाइनेक्स एक क्या है?
तो लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑप्शन यहाँ पे आपका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारत में वर्तमान सेना प्रमुख जनरल का नाम क्या है? सेवन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। बहुत अच्छे, सभी लोग जवाब दीजिए सेवन का। तो भारत में वर्तमान सेना प्रमुख जनरल का नाम उस समय थे मनोज मुकुंद नरवणे, और इस टाइम कौन है? थल सेना के अध्यक्ष मनोज पांडे जी हैं, उनतीसवें नंबर के, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए अगला ऑप्शन देखिए, बंगाल में दोहरी शासन व्यवस्था को किसने समाप्त किया था? बंगाल में दोहरी शासन व्यवस्था को किसने समाप्त किया था? वॉरेन हेस्टिंग ने समाप्त किया था। आठवां का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चलिए प्रीवियस का क्वेश्चन है, यानी कि करंट का है, ये तो क्वेश्चन पूछना है तो इसको हम स्किप कर लेंगे। इग्नू के डिजिटल कोर्स का नाम क्या है? इग्नू के डिजिटल कोर्स का नाम क्या है? टेन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। इग्नू के डिजिटल कोर्स का नाम क्या है? ई ज्ञान है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। कौन सा नाम महिला क्रिकेट से संबंधित नहीं है? कौन सा नाम महिला क्रिकेट से संबंधित नहीं है? दीपिका कुमारी का संबंध महिला क्रिकेट से नहीं है। बाकी झूलन गोस्वामी, मिताली राज, हरमनप्रीत कौर, ये सब क्या हैं? महिला क्रिकेटर हैं। दीपिका कुमारी का संबंध किससे है? कमेंट बॉक्स में सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। डोंगरी भाषा भारत के किस राज्य से संबंधित है? Very very most important question आपके एग्जाम के लिए। डोगरी भाषा भारत के किस राज्य से संबंधित है? जम्मू एंड कश्मीर से की है ये, ठीक है ना भाषा। अगला प्रश्न, अफ्रीकी भाषा का प्रयोग मुख्य रूप से कहाँ किया जाता है? अफ्रीकी भाषा का प्रयोग मुख्य रूप से कहाँ किया जाता है? दक्षिण अफ्रीका एवं उत्तरी अफ्रीका में किया जाता है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम कब पारित हुआ था? बताइए। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम कब पारित हुआ था? ये पारित हुआ था 2006 में, ठीक है ना। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। यहाँ पे 2005 में जो है प्रस्तुत किया गया था और यहाँ पे 2006 में संसद में पारित किया गया था। एनसीईआरटी के वर्तमान महानिदेशक कौन है? ऋषिकेश सेनापति। एडुसेट लॉन्च किया गया था किस वर्ष? तो ये लॉन्च किया गया था सितंबर 2004 में। डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है डियर, सभी लोग जवाब देंगे कि मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है? मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है? वो है अग्न्याशय। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान द्वारा कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? 18, 22, 24, 28। तो भारतीय संविधान द्वारा कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? 22। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। प्रथम भारतीय ओलंपिक पदक विजेता कौन है? प्रथम भारतीय महिला ओलंपिक पदक विजेता कौन है?
तो वो है कर्णम मल्लेश्वरी। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ट्वेंटी का जवाब देने का प्रयास करेंगे। देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा रक्त समूह सार्वभौमिक दाता है? कौन सा रक्त समूह सार्वभौमिक जो है दाता है, यानी कि सबको दे सकता है, कौन सा ब्लड ग्रुप है वो? वो आपका है O positive, option A. A B क्या होता है? ए बी निगेटिव आपका सर्वग्राही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हिंदू व्यू ऑफ लाइफ के लेखक कौन है? A Hindu view of life के लेखक कौन है? Doctor Sarvepalli Radhakrishnan, option C correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट बताइए सभी लोग, एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? तो गुन्नार मिर्डाल है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एगमार्ग का अर्थ क्या है? एगमार्ग का अर्थ बताइए क्या है? एगमार्ग का अर्थ क्या है? एगमार्ग का अर्थ खाद्य पदार्थों का प्रमाणन चिन्ह है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत के किस राज्य की तटीय रेखा सबसे लंबी है? गुजरात। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पौंडीचेरी एक क्या है? ब्रिटिश कॉलोनी थी, डच कॉलोनी थी, फ्रांसीसी कॉलोनी थी या पुर्तगाली थी? फ्रांसीसी कॉलोनी थी। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सूरत में चरमपंथी और नरमपंथी के बीच कांग्रेस में विभाजन कब हुआ था? 1907 में हुआ था। बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट। भारत की राजधानी कलकत्ता से नई दिल्ली कब स्थानांतरित की गई थी? वर्ष 1912 में। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत में सर्वोच्च न्यायालय के किस मुख्य न्यायाधीश को ग्रीन जज कहा गया है? बताइए सब लोग, भारत में सर्वोच्च न्यायालय के किस मुख्य न्यायाधीश को ग्रीन जज कहा गया है? कुलदीप सिंह को कहा गया है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान को कब अपनाया गया था? भारतीय संविधान को कब अपनाया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। माई कंट्री माई लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? माई कंट्री माई लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? लाल कृष्ण आडवाणी है। माई कंट्री माई लाइफ पुस्तक के लेखक। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत में कौन पहली महिला पुलिस महानिदेशक बनी है? भारत में कौन पहली महिला पुलिस महानिदेशक बनी है? वो बनी है कंचन चौधरी। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत कितने पिन कोड क्षेत्रों में विभाजित है? भारत कितने पिन कोड क्षेत्रों में विभाजित है? नौ पिन कोड क्षेत्रों में विभाजित है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रेड क्रॉस की स्थापना किसने की थी?
रेड क्रॉस की स्थापना किसने की थी बताएंगे सब लोग भाई? हेनरी ड्यूरेंट ने की थी रेड क्रॉस की स्थापना। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? ओजोन परत संरक्षण से है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सीस्मोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। सीस्मोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? भूकंप का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लोकसभा की पहली महिला स्पीकर कौन है? लोकसभा की पहली महिला स्पीकर कौन है? Meera Kumar. Option B correct हो जाएगा। चलिए, टोबा टेक सिंह के लेखक कौन है? टोबा टेक सिंह के लेखक कौन है? शमादत हसन मिंटो हैं टोबा टेक सिंह के लेखक। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियुक्त गुमास्ता क्या था बताइए? ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियुक्त गुमास्ता क्या था? तो प्रतिनिधि जो माल खरीदने या बेचने पर लेखा जोखा अर्थात बही खाता तैयार करते थे वही गुमास्ता था ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, ठीक है ना। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नरेंद्र मोदी की पहली बार प्रधानमंत्री पद के लिए शपथ की जो तिथि थी क्या थी? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो तिथि थी 26 मई 2014। वर्ष 1918 में महात्मा गांधी का सत्याग्रह किसके समर्थन में था? किसानों के समर्थन में था। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बजट 2019-20 के अनुसार भारत में दुग्ध उत्पादन को दुगना करने का लक्ष्य वर्ष क्या है? बजट 2019-20 के अनुसार भारत में दुग्ध उत्पादन को दुगना करने का लक्ष्य वर्ष क्या है? वर्ष 2025। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि बताइए कौन सी है? शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? वो है यकृत। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फिरोज शाह कोटला मैदान का नया नाम क्या है? फिरोज शाह कोटला मैदान का नया नाम क्या है? अरुण जेटली स्टेडियम है फिरोज शाह कोटला मैदान का नया नाम। कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आंध्र प्रदेश में मकर संक्रांति किस नाम से जानी जाती है? पोंगल या संक्रांति के नाम से जानी जाती है आंध्र प्रदेश में Makar Sankranti. Option A. Australia Open एकल खिताब 2020 किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने जीता था। भारत का पहला परमाणु रिएक्टर कौन सा है भाई? 48 का जवाब दीजिए। भारत का पहला परमाणु रिएक्टर है कौन सा? वो है अप्सरा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि सौर ऊर्जा का स्रोत है नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन या सूर्य का संकुचन या सूर्य का प्रसार।
तो वो है नभकी सल्यन। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत के किस राज्य में सभी घरों में छत पर बारिश के पानी का संग्रहण अनिवार्य कर दिया है? कौन सा राज्य है वो? वो राज्य है तमिलनाडु। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ये थे आपके जीके के क्वेश्चन। अब हम हिंदी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अगला प्रश्न देखिए कि इनमें से एक पृथ्वी का कौन सा जो है शब्द है? पृथ्वी जो है कौन सा शब्द है यहाँ पे? तद्भाव, विदेश, तत्सम या इनमें से कोई नहीं। इनमें से पृथ्वी कौन सा शब्द है? तत्सम शब्द है। Option C. संप्रदान कारक का परसर्ग कौन सा है? संप्रदान कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा। 52 का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। संप्रदान का कारक परसर्ग क्या है? के लिए, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न, मैं चित्र बना रहा हूं वाक्य में काल है, भविष्य काल, भूतकाल, वर्तमान काल या अनिश्चित काल? फटाफट जवाब दीजिए। मैं चित्र बना रहा हूं वाक्य में काल है कौन सा? वर्तमान काल है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आलू किस भाषा का शब्द है? आलू पुर्तगाली भाषा शब्द है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शा वर्ण का उच्चारण स्थान किससे है? सा वर्ण का। इस वाले सा की बात करें तो इसका उच्चारण दंत से होता है। इस वाले सा का बात करें तो इसका उच्चारण स्थान तालु से होता है। इस वाले सा की बात करें तो इसका उच्चारण स्थान मूर्धा से होता है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तीनों सा का याद होना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा जो है गूलर का फूल होना मुहावरे का सही अर्थ है? निम्नलिखित में से कौन सा गूलर का फूल होना मुहावरे का सही अर्थ है? निम्नलिखित में से कौन सा गूलर का फूल होना मुहावरे का सही अर्थ है? दुर्लभ वस्तु। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। सुत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग होगा? सुत शब्द को सुता आ लगाएंगे हम, ठीक है ना, तभी वो स्त्रीवाचक बनेगा। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। पैरों से लेकर सिर तक एक शब्द क्या होगा? पैरों से लेकर सिर तक एक शब्द क्या होगा? आपाद मस्तक हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? आपाद मस्तक। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। काव्य में भाव तथा कला के सौंदर्य को बढ़ाने वाले कारक कहलाते हैं क्या? काव्य में भाव तथा कला के सौंदर्य को बढ़ाने वाले कारक कहलाते हैं क्या? अलंकार कहलाते हैं। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए, हिंदी के सर्वश्रेष्ठ हास्य व्यंग्य निबंधकार हैं कौन? हिंदी के सर्वश्रेष्ठ हास्य व्यंग्य निबंधकार कौन है? वो है dear Harishankar Parsai. Option A आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। षडानन शब्द के सही संधि विच्छेद पर सही का निशान लगाएं, यानी कि इसका संधि विच्छेद क्या होगा? षडानन का सट धन आनन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सट धन आनन। चक्रधर शब्द है, रूढ़ शब्द है, योगरूढ़ है, यौगिक है या विदेशी है?
चक्रधर शब्द आपका योगरूढ़ है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? अनिश्चयवाचक, तो अनिश्चयवाचक जैसे कुछ दिख जाए आपको वाक्य में, कोई दिख जाए, तो ये आपके क्या होते हैं? अनिश्चयवाचक होते हैं। ऑप्शन आपका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये आपका निश्चयवाचक होता है, ये आपका प्रश्नवाचक होता है, ये दोनों। संबंध बोधक अव्यय किसके साथ प्रयुक्त होते हैं? संबंध बोधक अव्यय किसके साथ प्रयुक्त होते हैं? कम समय में ज्यादा क्वेश्चन मैं करवाता हूं, ज्यादा टाइम मैं आपका वेस्ट नहीं करवाता। संबंध बोधक अव्यय किसके साथ प्रयुक्त होते हैं? ये प्रयुक्त होते हैं संज्ञा अथवा सर्वनाम के साथ। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। स्थायी भाव को जगाने और उद्दीप्त करने वाला कारक कौन है? आलंबन, उद्दीपन, विभाव या अनुभाव। तो स्थायी भाव को जगाने और उद्दीप्त करने वाला कारक है कौन सा? वो है विभाव। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ज्यों ज्यों निहारिये नेरे हैं न नहीं त्यों त्यों खरी निकसे निकरे सा निकाई पंक्ति में अलंकार कौन सा है? 66 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। सभी को भाई गुड इवनिंग भाई। वीडियो की लाइक की संख्या बहुत ही कम है, तो फटाफट वीडियो को लाइक करो, शेयर भी कर दिया करो ताकि सभी बच्चों के पास ये क्लास पहुंच सके, वो भी अपनी B.Ed Entrance Exam की तैयारी बिल्कुल फ्री में कर सके। तो यहाँ पे पुनरुक्ति अलंकार हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है बताइए, कौन सा शब्द शुद्ध है इसमें? अगर यहाँ पे बात करें दीपक, तो दीपक तो आपका अशुद्ध है, दीपक इस तरह लिखा जाता है, है ना। उसके बाद मूर्ति में ऐसे लिखा जाता है, उज्जवल में ये दोनों ज वा में रहेगा, तो ये भी आपका अशुद्ध है, तो इनमें से कोई आपका शुद्ध नहीं है। निम्नांकित एक शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है, तो किसमें नहीं लगा है ये आपको बताना है। बताइए सब लोग, किसमें उपसर्ग नहीं लगा है? इसमें नहीं लगा है, ठीक है ना। चलिए, दृश्य काव्य के अंतर्गत आते हैं कौन से, कौन जो है दृश्य काव्य के अंतर्गत आते हैं? तो नाटक और प्राहसन ये दृश्य काव्य के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगी। ये किसका चिन्ह है बताइए? विराम चिन्ह से आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये किसका चिन्ह है बताइए सब लोग, सत्तर का जवाब दीजिए। पुनरुक्ति बोध चिन्ह है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए, लाघव चिन्ह ये आपका होता है। अगला प्रश्न, प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाते हैं कौन? बताइए, प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाते हैं कौन? प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाते हैं सुमित्रा नंदन पंत। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। स्वाभिमान स्वाधीनता का प्रतीक है, स्वाभिमान स्वाधीनता का प्रतीक है।
सिंह आपका है। अली शब्द के दो अर्थ हैं कौन से बताइए? अली शब्द के बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार कई एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो गलत आपसे नहीं होना चाहिए, याद कर लीजिए। अली शब्द के दो अर्थ होते हैं, भौरा और सखी होते हैं। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, वह बहुत बोलती है वाक्य में क्रिया विशेषण कौन सा है? वह बहुत बोलती है वाक्य में क्रिया विशेषण है, तो वह बहुत बोलती है वाक्य में जो क्रिया विशेषण है वो है आपका बहुत। क्या है? बहुत है। अगला प्रश्न, उज्ज्वल पद में संधि कौन सी है? उतधन ज्वल, इसका संधि विग्रह क्या होता है? उतधन ज्वल। तो उज्ज्वल में संधि कौन सी हो जाएगी? व्यंजन संधि हो जाएगी। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। छायावादी युग के प्रवर्तक कौन है बताइए? छायावादी युग के प्रवर्तक 76 का जवाब दीजिए। छायावादी युग के प्रवर्तक हैं कौन? जयशंकर प्रसाद हैं। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पावक शब्द का अर्थ बताइए। सॉरी, इसमें आपको संधि बताना है, आयादि स्वर संधि है, ठीक है ना। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सामान्यतः काव्य के कुल कितने भेद बताए गए हैं? सामान्यतः काव्य के कुल कितने भेद बताए गए हैं? 78 का जवाब दीजिए सब लोग। सामान्यतः काव्य के कुल कितने भेद बताए गए हैं? तो दो बताए गए हैं, दृश्य हो गया, एक श्रव्य हो गया। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रसारण का विलोम शब्द क्या है? प्रसारण का, प्रसारण का विलोम क्या है? प्रसारण का आकुंचन है। ऑप्शन सी। लोक संस्कृति का जन्म हुआ है, लोक संस्कृति का जन्म कहाँ हुआ है? शहरों में, गांव में, कस्बों में या विद्यालयों में? तो लोक संस्कृति का जो जन्म हुआ है वो जन्म हुआ है गांव में हुआ है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कृपाण शब्द है, कृपाण शब्द कैसा है? आगत, देशज, तद्भव, तत्सम। कृपाण शब्द है, तत्सम शब्द है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बुद्धि भ्रमित होना किस मुहावरे का सही अर्थ है? बुद्धि भ्रमित होना, तो बुद्धि भ्रमित होना किस मुहावरे का सही अर्थ है डियर? चक्कर में पड़ना होता है। क्या होता है? चक्कर में पड़ना। सिर से बोझ उतारना मुहावरे का अर्थ क्या है? सिर से बोझ उतारना मुहावरे का अर्थ क्या है? भार टालना होता है। क्या होता है? भार टालना। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से रूढ़ शब्द कौन सा है? रूढ़ शब्द पशु रूढ़ शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महोत्सव में संधि बताना है। महोत्सव में महाधन उत्सव, इसका संधि विग्रह होता है, तो महोत्सव में संधि बताना है, गुण संधि हो जाएगा। पचासी का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अंबर का विलोम बताइए। अंबर का अंबर का विलोम बताइए सब लोग, अंबर का क्या हो जाएगा? अवनी हो जाएगा। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मुझे एक ऐसा शब्द है, मुझे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर्वनाम का। ये सर्वनाम के भेद पूछे छह होते हैं, सर्वनाम की संख्या पूछे तो ग्यारह होते हैं। ये क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। मुझे कैसा शब्द है? उत्तम पुरुष में आता है आपका, ठीक है ना। अगला प्रश्न, पुरुषवाचक जो भेद होते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं, उत्तम, मध्यम, अन्य। अगला प्रश्न देखिए, बहिर्मुखी में समास कौन सा है? बहिर्मुखी में समास बताइए। बहिर्मुखी में समास है अव्ययी भाव समास, 88 का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। सूरदास की साहित्यिक भाषा है, सूरदास की साहित्यिक भाषा है कौन सी? वो है ब्रज भाषा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। महाकाव्य में वर्णन होता है किसका? महाकाव्य में वर्णन होता है किसका? मानव जीवन के वृहद और व्यापक चित्रण का होता है वर्णन महाकाव्य में, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। काली मिर्च में कौन सा समास है? काली मिर्च में कौन सा समास है? कर्मधारय समास है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। उर्वशी किसकी जो है काव्यकृति है? उर्वशी किसकी काव्यकृति है? रामधारी सिंह दिनकर की कृति है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वीडियो की लाइक की संख्या बहुत ही कम है, तो फटाफट जितने भी लोग क्लास को देख रहे हो वीडियो को लाइक जरूर कर दो। अगला प्रश्न देखिए, सन्यासी का पर्यायवाची है ढोंगी, बाबा, वृद्धा, दंडी। तो सन्यासी का पर्यायवाची है दंडी, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अद्भुत रस का स्थायी भाव है, अद्भुत रस का, तो अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? विस्मय हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कवि भक्तिकाल का नहीं है? कौन सा कवि भक्तिकाल का नहीं है? मतिराम नहीं है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। अशुद्ध वाक्य का, बच्चों को काटकर फल खिला दो, बच्चों को फल काटकर खिला दो, तो यहाँ पे ये आपका अशुद्ध वाक्य है होना चाहिए, ठीक है ना। कारवां किस विधा की रचना है? कारवां एकांकी की है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। संयुक्त वाक्य का, दवा लो और बुखार कम हो जाएगा, ये आपका संयुक्त वाक्य है और लगा है ना। कंजूसी से धन व्यय करने वाले के लिए शब्द क्या होगा? मितव्ययी हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन, विशेषणों की विशेषता बताने वाले शब्द कहलाते हैं क्या? विशेषणों की विशेषता बताने वाले शब्द कहलाते हैं क्या? प्राविशेषण कहलाते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थे आपके हिंदी के 50 क्वेश्चन और जीके जीएस के 50 क्वेश्चन, टोटल 100 क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन आपके 100 में से सही हुए हैं आप लोग जरूर बताना। इसकी पीडीएफ आपको चाहिए तो आज मैं टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, आप डाउनलोड कर लेना, वहां से आप रिवाइज भी कर लेना। तो ये आज की 13 अप्रैल की क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर देना। ऐसी ही डेली क्लासेस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। लास्ट में एक आप लोगों के लिए होमवर्क दे रहा हूँ कि गौतम बुद्ध ने अपना जो है सर्वप्रथम उपदेश कहाँ पे दिए थे? वैशाली में, कौशाम्बी में, राजगृह में या श्रावस्ती में? कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, ठीक है ना।
बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पे दिए थे? पहला नहीं, सर्वाधिक उपदेश। ऑप्शन फिर से सुन लीजिए, क्वेश्चन फिर से रिपीट किए दे रहा हूँ कि गौतम बुद्ध सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? वैशाली, कौशाम्बी, राजगृह या श्रावस्ती में? इसका जवाब दीजिएगा। और जितने भी क्वेश्चन आपके करेक्ट हुए हैं कमेंट बॉक्स में रियल स्कोर जरूर बताना। Thanks for watching, bye bye, take care, मिलते हैं अगली क्लास में।